जोहार, नमस्कार दोस्तों, आप सबों को मेरे इस ब्लॉग वीडियो में आप सबों का स्वागत है दोस्तों। आई होप मैं आशा करता हूँ आप स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। गांव में हूँ दोस्तों, और दोस्तों आज मैं अपने गांव में हूँ तो बहुत खुश लग रहा हूँ, क्योंकि बहुत दिनों के बाद मैं अपना गांव आया हूँ दोस्तों। और आपको आज बताऊंगा कि अपना गांव का जो नज़ारा है दिखाऊंगा। और दोस्तों मेरे वीडियो में अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक एवं शेयर जरूर करिएगा दोस्तों। और चलिए हम लेट ना करते हुए आज का जो मेरा वीडियो है आ, दिखाऊंगा दोस्तों। आप बने रहिए मेरे वीडियो में लास्ट तक। मैं आपको आज का जो गांव का जो नज़ारा है उसको आपको दिखाने का, आपको शेयर करने का, आपके साथ साझा करने का काम करूंगा। अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक एवं शेयर ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। नमस्कार, और चले बने रहिए आज के इस ब्लॉग वीडियो में, और मैं आप सबों को दिखाता हूँ। और चलिए स्टार्ट। दोस्तों मैं अपना गांव में, यानी कि अपना गांव घर के खेत में घूम रहा हूं दोस्तों। आप देख सकते हैं मेरा गांव का जो नज़ारा है, आप ये इधर घर दिख रहा है देख सकते हैं। और ये जो देख रहा है ये इमली का पेड़ है, बहुत अच्छा फलता है और बहुत बड़ा पेड़ है, आप देख सकते हैं। और दोस्तों आप इधर नज़ारा जो आगे दिख रहा है, पीछे साइड में दिख रहा है, आप देख सकते हैं यहाँ बहुत इमली का पेड़ है दोस्तों, देख सकते हैं ये भी इमली का पेड़ है, काफ़ी बड़ा है। उसके बाद आप बने रहिए, आपको दिखाते हैं यहाँ का जो नज़ारा है काफ़ी अच्छा है।
दोस्तों देख सकते हैं हमारा खेत में धान ढुलाई का काम चल रहा है और यह जोरों पर है। और आजकल गांव घर में धान कटाई और धान ढुलाई का काम जोरों पर पकड़ा है दोस्त। आप देख सकते हैं हमारे खेत से धान को खलिहान तक किस तरह से लिया जा रहा है, आप देख सकते हैं। हमारे यहाँ कुछ लोग कंधे से धान ढोकर खलिहान तक ले जाते हैं और देख सकते हैं ये हमारा खलिहान है और यहाँ से खेत से यहाँ धान लेके आया जा रहा है और यहाँ पे धान को इकट्ठा किया जा रहा है पुआल के साथ में। और आप देख सकते हैं किस तरह से यहाँ पे रखा जाता है एक पुआल और धान को किस तरह से यहाँ पे सजा कर रखा जाता है ताकि अच्छा से रहे और आगे जो भी प्रोसेस होता है वो आपको हम शेयर करेंगे दोस्तों। आप हमारे वीडियो में बने रहिए। आप देख सकते हैं इस तरह से यहाँ पे इकट्ठा किया जाता है और हमारा खलिहान का नज़ारा देख सकते हैं। ये जो बाउंड्री पत्थर का जो बनाया गया है, वहाँ पे धान झड़ने के बाद जो पुआल स्टोर होते हैं, रखते हैं, उसी के लिए पुआल स्टोर का केंद्र है दोस्तों। और आप इधर देख सकते हैं साफ सुथरा यहाँ पे बनाया हुआ है। और आगे देख सकते हैं यहाँ पे हम लोग दौरी करने के, धान मिसने के लिए बैल को खुट कर रखा गया है। और आगे देख सकते हैं यहाँ का जो नज़ारा किस तरह से दिख रहा है दोस्तों। हमारा खलिहान के अगल बगल पेड़ है, इमली का पेड़ है, संबल का पेड़ है। दोस्तों देख सकते हैं बहुत बड़ा पेड़ है और यहाँ का नज़ारा देख सकते हैं। चलिए हम आपको आगे का प्रोसेस दिखाते हैं दोस्तों। और देख सकते हैं हम लोग धान मिसाई का काम शुरू कर दिए हैं बैल के माध्यम से। और देख सकते हैं इस तरह से हमारे क्षेत्र में बैल के माध्यम से धान का मिसाई किया जाता है दोस्तों, आप देख सकते हैं। और ये हमारे लिए सुविधा होता है बैल, इसीलिए हमारे क्षेत्र में अधिक बैल वगैरह सब पालन किया जाता है। और गोबर के साथ और धान मिसाई का भी काम में इसको लाया जा सकता है। और धान काटने के बाद जो भी स्टोर करते हैं इस तरह से शाम हो जाता है तो इस तरह से हम लोग स्टोर करते हैं। और इस तरह से स्टोर करने के बाद जब धूप रहता है तो हम लोग इसको साफ़ करते हैं, ओसा के हवा के माध्यम से उड़ाकर साफ़ किया जाता है। तो ये रात भर इसको छोड़ दिया जाता है, इसको घर नहीं ले जाया जाता है, ये पूरी तरह से तैयार नहीं किया गया है दोस्तों। आप देख सकते हैं हमारे क्षेत्र में इस तरह से बनाया जाता है ताकि कोई चोरी ना करे दोस्तों। आगे का प्रोसेस देखिए
दोस्तों। फाइनली काम कंप्लीट करके मैं अपना घर की ओर पहुंच चुका हूं दोस्तों। आप देख सकते हैं ये जो खपड़ा का घर है, ये जो घर है मेरा है, आ, यही मेरा घर है दोस्तों, खपड़ा का बनाया हुआ घर है दोस्तों, देख सकते हैं यह मेरा घर है। और चलिए वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद, जोहार दोस्तों।